Hi students, welcome in the online classes of DAV school. As you know, in the class 6th G Science, we are on revision of chapter 1st. In the previous lecture, we complete up to page 9. We are on page number 10 today. Activity जो थी पेज नाइन की वो कंप्लीट कर दी आप लोगों ने। Now mineral cycles, what is mineral cycle? Mineral cycle जो है हमारा वो इस फिगर से हम समझेंगे। देखिए ये फिगर हमें गिवन है, इस फिगर में पूरा कंप्लीटली डिफाइन किया गया है मिनरल साइकिल को। सॉरी, देखिए डेड और प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं उनको क्या करेंगे, डीकम्पोजर्स। डीकम्पोजर्स क्या करेंगे, डीकम्पोजर्स या माइक्रोब्स उनका मिनरल्स बना देंगे। डीकम्पोजर्स इसका क्या बनाएंगे, मिनरल्स। मिनरल्स जो है कहाँ पे, सोयल में पहुँच जाएंगे। दूसरा एनिमल ड्रॉपिंग्स जो हैं उनका भी क्या बना देंगे, डिकम्पोजर मिनरल्स, और वो सोयल में चले गए। सोयल मिट्टी से ग्रीन प्लांट्स या प्रोड्यूसर्स ने क्या किया, यहाँ से सोयल में से मिनरल्स को ले लिया और मिनरल से फिर किसने लिया, ग्रीन प्लांट्स किसने खाया, एनिमल्स ने खाया, ठीक है। या जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो डेड हो गए, मर गए, मृत हो गए, एनिमल्स भी क्या है, मर गए, तो यहाँ पहुँचेंगे, उनका ड्रॉपिंग्स ये है, ठीक है। इस तरह से पूरा का पूरा ये साइकिल घूमता रहेगा। Okay, this is the mineral cycle. Okay, next दूसरा जो साइकिल है हमारा कार्बन साइकिल है। Balance between oxygen and carbon dioxide किस तरह से, अ, जो एनवायरनमेंट में बना रहता है। कार्बन डाइऑक्साइड का यूज होता है फोटोसिंथेसिस में। फोटोसिंथेसिस से क्या निकलती है, ऑक्सीजन निकलती है, ठीक है, और बर्निंग या कंबसन होता है, ठीक है, ऑक्सीजन का, और तो उसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं हम रेस्पिरेशन के लिए, रेस्पिरेशन से क्या निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड। इस तरह से वातावरण में फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन दोनों प्रक्रियाओं या प्रोसेसेस के दौरान क्या बना रहता है, बैलेंस बना रहता है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के बीच में। ओके, ये सभी आप रीड कर लेंगे। Now we have the keywords of this lesson. Now keywords are biodegradable substance that can be broken down into simpler substance by microorganism. Biodegradable वो पदार्थ, वो, अ, चीज़ें होती हैं जो सिंपलर सब्सटेंस में तोड़ा जा सकता है उनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, तो वो सब्सटेंसेस क्या है, बायोडिग्रेडेबल कहलाते हैं। कंज्यूमर्स क्या है, consumers animals that don't make their own food, जो अपना भोजन नहीं बना सकते वो क्या कहलाते हैं, कंज्यूमर्स कहलाते हैं। डिपेंड ऑन प्रोड्यूसर्स, इतना भी कर सकते हो आप लोग, यहाँ इतना तक भी याद कर सकते हो। कंज्यूमर्स, डिकम्पोजर Organism which derive their food from dead and decaying plants and animals. Decomposers जो क्या करते हैं, डेड और डिकेइंग प्लांट्स या एनिमल से अपना भोजन लेते हैं, डिकम्पोजर कहलाते हैं। फूड चेन, फूड चेन मैंने सिर्फ इतना सा बताया था, series of organism inter related sequentially via their food, जो अपने भोजन के कारण एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं, फूड चेन कहलाता है। Okay, now next micro organism, living organism that is too small to be seen, जो जिनको देखना बहुत मुश्किल होता है ह्यूमन आई के द्वारा या इटसेल्फ अपने आप। Non biodegradable substances that can not be broken down into simpler substance by micro organism, वो सब्सटेंस जो नहीं तोड़े जा सकते सिंपलर सब्सटेंस के द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा सिंपलर फॉर्म में नहीं तोड़े जा सकते, तो नॉन बायोडिग्रेडेबल कहलाते हैं। नेक्स्ट we have omnivores, ये बिल्कुल आप लोगों ने किया है। Omnivores that feed on both producers as well as consumers, जो प्रोड्यूसर्स को यानी प्लांट्स को भी खाते हैं, कंज्यूमर्स यानी मांस मछली सब खाते हैं। Producer the organism plants which make their own food, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। Rain water harvesting, collect and storage of rain water for reuse, reuse के लिए कलेक्ट करना स्टोरेज को या कलेक्ट करना रेन वाटर को, रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहलाता है। स्कैवेंजर, ए बर्ड और animal that feed on dead animals, कोई भी पक्षी या पशु जो है फीड करता है डेड एनिमल्स पे, स्कैवेंजर कहलाता है। Vermi composting, process, process of composting with the help of various suitable worms like red worms and earth worms, जो रेड वॉर्म या अर्थ वॉर्म के द्वारा हमें मिलता है, क्या किया जाता है उनकी हेल्प से कंपोस्टिंग यानी खाद बनाई जाती है अलग अलग वॉर्म्स का, का यूज करके। ओके, वो वर्मी कंपोस्टिंग कहलाती है। ओके, आज हम यहीं तक करेंगे, आप इसको अच्छे से रीड करें और लर्न करें। Thank you so much.